और अब बात करेंगे डिप्रिसियम सचिन पालेट की तो डिप्रिसियम सचिन पालेट दो दिवसी जालो सिरोही दोरे पर है जहां उन्होंने सिरोही में अधिकारियों की बैठक लेकर सरकारी योशनाओ के क्रियन वैन को लेकर निर्देश दिये हैं साथ ही लोगों की समस्या सरकार की विश्णाओं को आम घरीब तक पहुचाने को लेकर प्रभावी मॉनिटरिंग की जा रही है जिलों में विकास को लेकर सरकार का फोकस है सचिन पाइलेट से खास बात्चीत की संबादाता लूराराम दरजी ने सरकार की योजना है हर आम आदमी तक पहुचे उसके लिए मैं आपके बीच आया हूँ मेरे साथ खास बात्चीत के लिए सचिन पाइलेट मौजूद है पाइलेट साथ जिस तरीके से आपने संबुदन में का सरकार की योजना आम आदमी तक पहुचे इसलिए आपकी परभावी मौनेटरिंग हो रही है परदेश में सरकार बनने के बाद हम सभी लोगों की ये जिम्मेदारी बनती है कि जो हमने वादे जनता से किये हैं उसी पर विश्वास करके हमको वोट मिला है हम सरकार में अगर आज काबिल हुए हैं पबलिक के वज़े से हुए हैं और जो भी जन करल्यान के लिए हमने नीती निर्मान किया है जो योजना बनाई है उसका सई समय पर और सई ढंक से कर्यानवन हो यह हम सब का फर्ज बनता है इसी को लेकर इन जिलों का आज मैंने दोरा किया है आदिकारियों के साथ हमने मीटिंग्स करी हैं जहां में के कमिया हैं उसको पूरा करेंगे लेकिन यह गर्मी के महीने हैं लोग परिशान हैं बिजली पानी के समस्या पूरे देश में है राइस्थान में भी है तो उस दिशह में हम लोग काम करने जा रहे हैं जो हम घोशना अपने मैनिफेस्टो में हम लोग कर चुके हैं सरकार बनने के बाद हमने की हैं किसानों को लेकर नौजबानों को लेकर उसको पूरी तरह दरातल पर वो अच्छी तरह इंप्लिमेंट हो इसको पुक्ता करने के लिए सब के साथ मैंने बात की है और मुझे खुशी है कि जिस उम्मीद के साथ लोगों ने हमारे समर्थन किया था आज हमें उस पर खराउतर रहे हैं और इन जिलों में जालोर में, सिरोही में, पाली में, जहां मेरा तौरा है, मेरे अपने विभाग जो हैं, उसके लावा जो परशासन के अधिकार ही हैं, उन सब को हमने मुस्ते होने के लिए कहा है क्योंकि चुनावती पूर्ण समय है, इसमें लोग उम्मीद करते हैं कि परशासन और सरकार हमारे इस कटें समय में, हमारे काम आएंगे, पालर साब ये काफी महत्वपूर्ण सवाल हो जाता है कि चुनाव से पहले कुछ कारे थे, विकास कारे जो रुख गए, तो उन पे किस तरीके का आफका फोकस रहे हैं, जो ऐसा है, जन हित में जो काम हैं, वो कभी नहीं रोकने वाले हैं, दुएश के भावना से काम करना हमारी फितरत में नहीं है, तो पबलिक की जो डिमांड्स हैं और जो पबलिक के वेलफेर के काम हैं, उन सब को हम पूरा करेंगे, बलकि उसमें वृद्धी करना चाहते हैं, यह है उपमुके मतरी सचिन जिनों ने कहा कि सरकार का जंद कल्यान करी यूजनाव पर फोकस रहेगा, लोना राम फर्स्ट इंडिया नियूज जालो